क्या आपके दिमाग में भी पिछले चार से पांच दिनों से ये प्रश्न घूम रहा है कि क्या सच में हम लोग अब Assistant Professor नहीं बन पाएंगे? क्या आपको भी ऐसा लगता है कि जब से एक नोटिस हमारे पास आया है कि अब आपका जो रिजल्ट है तीन कैटेगरी में आएगा, ती, तीन श्रेणियों में जो है आप सभी का रिजल्ट देखने को मिलेगा, क्या उसके बाद से हमारा कंपटीशन हाई हो जाएगा? ये सारे जो सवाल हैं लाजमी हैं अभी आपके दिमाग में जो घूम रहे हैं, सभी के दिमाग में ये सारे के सारे क्वेश्चन अभी चल रहे हैं। तो इन सारे सवालों का जवाब आज मैं आपको इस सेशन में देने वाला हूं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform jrfadda Hindi medium पर। मेरा नाम है योगेश और अपने इस चैनल पे मैं हूं आपकी अपने पेपर वन की फैकल्टी, जिसमें हम लोग डेली डिस्कस करते हैं maths, DI and logical reasoning. इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा यदि अभी तक नहीं किया है, क्योंकि चैनल पे पेपर वन और पेपर टू दोनों की तैयारी जो है ताबड़तोड़ बढ़िया तरीके से आपके अपने इस चैनल पे करवाई जा रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, हिंदी मीडियम में करवाई जा रही है। ठीक है जी, चलो तो बात अपन करने वाले हैं कि एक बहुत इंपॉर्टेंट अभी जो नो एक ट्रेंडिंग हमारा जो टॉपिक बना हुआ है, क्या सच में हम लोग अब Assistant Professor नहीं बन पाएंगे? आप लोग बोलेंगे सर जी क्या बात कर रहे हो। बेटा जो बात मैं कर रहा हूं ध्यान से सुनना, देखना, समझना और कोशिश जरूर करना समझने की। जैसा कि मैं एक बार वापस आप सभी को सारी चीजें बता देता हूं, ऑल्दो मैंने आप सभी को पहले भी वीडियो बना के बता दिया था, वापस से बता देता हूं कि क्या हुआ है। एक हमारे पास नोटिस आया और उस नोटिस में आपका बोला गया कि आपका जो जून 2024 से हमारा जो रिजल्ट आएगा ना भैया, तीन कैटेगरी में आएगा। कितने? तीन श्रेणियों में जो विभाजित होगा। पहली कैटेगरी आपकी jrf की आएगी, फिर हमारे पास NET की आएगी, जितना अभी तक इतना होता था। अब नोटिस के द्वारा ये बताया गया है कि आपकी तीसरी कैटेगरी भी होने वाली है, जो कि क्या होगी sir ji, only for PhD होगी। ये सारी जो कहानी है सभी को पता है। अब जब तीन कैटेगरी हमारे पास आ जाती है और एग्जाम जो है हमारा केवल और केवल एक एग्जाम होने वाला है, तो बिल्कुल लाजमी सी बात है अब चीजें थोड़ी सी जो है ना हमारे लिए चैलेंजिंग होने वाली है। मैं उसको ये तो नहीं बोलूंगा कि प्रॉब्लमेटिक होने वाली है, हाँ बस चैलेंजिंग डेफिनेटली आप सभी के लिए होने वाली है। क्यों? क्योंकि एक इंपॉर्टेंट चीज हमारे यहाँ पे हो जाती है। पहले क्या होता था कि पीएचडी हम लोग विदाउट NET एग्जाम, बिना NET परीक्षा के भी हम लोग दे पाते थे। यूनिवर्सिटी आपकी क्या करती थी सर जी, आ, कोई सा भी अपना, कोई सी भी यूनिवर्सिटी आपकी एंट्रेंस एग्जाम ले लिया करती थी और उस एंट्रेंस एग्जाम को आप लोग पास करके क्या हो जाते थे, वहां पे आप लोग एनरोल अपना करवा लेते थे। बट जैसे ही तब से ये नोटिफिकेशन, ये नोटिस हमारे पास आया है, जब से ही क्या हो गया है भैया, हल्ला सा मचा हुआ है कि अब जो है पीएचडी करने के लिए भी हमें क्या देना पड़ेगा, NET का एग्जाम देना पड़ेगा। तो मतलब NET का एग्जाम जो है आप सभी का मैंडेटरी हो गया है सौ प्रतिशत। यदि आपको Assistant Professor बनना है, यदि आपको पीएचडी करनी है, है ना जी, तो आपको NET का एग्जाम देना ही पड़ेगा। अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, कुछ लर्नर्स हमारे ऐसे भी होते हैं जो आपका jrf या मैं बात बताऊं NET का एग्जाम इसलिए क्रैक करते हैं, jrf इसलिए करते हैं क्योंकि आगे उनको रिसर्च में जाना पड़ता है, है ना। अब पर यदि मैं आप सभी से बात करूं कि हम सभी का एक एम, हमारा जो प्राइम गोल है वो क्या है सर जी, Assistant Professor बनना। तो क्या ये जो तीसरी कैटेगरी से आने से हमारा Assistant Professor में रुकावट आ जाएगी क्या? Let me clear. देखो, पहले भी आपका वही होता था सर जी, पेपर वन और पेपर टू सेम, हमारा 300 नंबर का पेपर, ठीक है जी, सेम आपको तीन घंटे का समय मिल रहा है। बट ये तीसरी कैटेगरी आने से क्या हो जाएगा ना सर जी, हमारा जो कंपटीशन है, हमारा जो कंपटीशन है डेफिनेटली आपका हाई होने वाला है। क्यों हाई होने वाला है, पहले ही बताया था भैया, जो लोग नहीं दे रहे थे एग्जाम वो भी अब देंगे। अभी रिसेंटली यदि मैं बात करूंगा आप सभी के, दिसंबर दिसंबर 2023 में हमारे एनरोलमेंट हुए थे आपके UGC NET exam के लगभग आठ लाख, ठीक है जी। अब आठ लाख, आठ से नौ लाख यदि हमारे एनरोलमेंट हुए हैं, जिसमें तो पीएचडी वाले नहीं हैं, अब यदि वो भी मेरे शामिल हो जाएंगे जून 2024 के एग्जाम में, डेफिनेटली हमारा कंपटीशन हाई होने वाला है। पहली चीज, यदि आपका कंपटीशन हाई होता है तो डेफिनेटली आपके रिजल्ट पे फर्क पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि रिजल्ट पे कैसे फर्क पड़ेगा, कंपटीशन हाई होगा तो लाजमी सी बात है कि पेपर हमारा बढ़िया अच्छा खासा आने वाला है। पेपर यदि अच्छा खासा नहीं भी आता है तो आपकी जो है कट ऑफ हाई कर ली जाएगी। पर एक बात बताना चाहता हूं, मैं आप सभी को इस सेशन में डरा नहीं रहा हूं, मैं केवल as a responsibility, as a duty of educator, मैं आप सभी को पहले ही आगाह कर रहा हूं कि हाँ भाई ऐसा कुछ है। जब भी भाई हम लोग लड़ने जा रहे हैं एक लड़ाई में, जंग में, तो हमें हमारे हथियार पहले चेक कर लेने चाहिए, मेरा ये मानना है। और हमें ये देख लेना चाहिए क्या मैं उस जंग में शामिल होने के लायक हूँ, और क्या यदि मैं उस जंग में जाऊंगा तो मैं जीत पाऊंगा, क्या मैं मेरी जीत सुनिश्चित कर पाऊंगा। तो बस वही चीज़ है भाई, पहले हमें अवेयर होना है कि क्या क्या पैटर्न हमारा फॉलो चल रहा है, नहीं हो रहा है। अब मेन मुद्दे की अपन बात करते हैं कि क्या हम लोग Assistant Professor बन पाएंगे, क्या क्या सच में नहीं बन पाएंगे। तो भैया देखो, Assistant Professor तो आप लोग बन पाओगे, है ना, बट क्या है, पहले यदि हम बीस कुछ कर रहे थे तो अब आपको इक्कीस करना पड़ेगा, बात ऐसी है, है ना। उन्नीस पे नहीं जाना है। यदि आपको लगेगा कि मैं बीस पहले कर रहा था उन्नीस में कर लूंगा तो मेरा बेड़ा पार हो जाएगा, नहीं, आपको इक्कीस ही करना है। मतलब आपको अपना जो मेहनत है, आपकी जो इनपुट है, है ना, आपकी पढ़ाई में देने का, उसको थो, थोड़ा सा आप सभी को क्या करना है भैया, बढ़िया तरीके से करना है। और एक बात आप सभी को बताना भी चाहूंगा कि भाई साहब jrf है ना, हमारा हलवा नहीं होता है। बात ऐसी है कि भाई साहब कढ़ाई में हमारा हलवा बन रहा है, प्लेट में डाला, खाया, चलो बढ़िया, ऐसा नहीं है। हमें करना है क्या, आ, अच्छी खासी मेहनत हमें करनी पड़ती है, डीपली हमें कंटेंट पढ़ना पड़ता है, है ना जी। और NET से jrf तक का जो सफ़र है काफ़ी अच्छा खासा होता है और कुछ नंबर्स का ही हमारा सफ़र होता है। तो।
मेहनत हमें करनी है बढ़िया तरीके से, अच्छे वाली, तभी jrf हो पाएगा। और तभी इसलिए हम लोग कह पाते हैं भैया ये हलवा नहीं है। तो छोटी चीज़ें तो बिल्कुल मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि assistant professor आप लोग बन पाएंगे, पर थोड़ा सा चीज़ें जो हैं हमारी अभी पैटर्न चेंज होता हुआ नजर आ रहा है आपकी UGC NET exam का। तो इस बदलते हुए पैटर्न में जो है आप सभी को तैयारी करने की ज़रूरत है। यदि देखो मैं तो आप सभी को बोलूँगा यदि अभी तक आप लोग नहीं जगे हैं तो आप लोग जगिए। दो महीने साठ दिन हमारे पास है, दस जून से आपके जून 2024 के एग्जाम है। बढ़िया तरह पढ़ लो अच्छे से, jrf कर लोगे, स्टाइपेंड अमाउंट आपको मिल जाएगा, पैसा मिल जाएगा। दो चीज़ें हमारे पास होती हैं, है ना, दो चीज़ें हैं, या तो आप पैसा दे के पीएचडी करो या आप पैसा लेके पीएचडी करो। तो मेरा ये मानना है कि हम लोग सरकार से पैसा लेके पीएचडी करें, है ना जी। और साथ में हमारे पास jrf का एक सर्टिफिकेट होगा, साथ में हम लोग पैसा भी ले रहे हैं सरकार से, मस्त हम लोग रिसर्च में आ गए हैं। तो ये चीज़ है। और उन सभी के लिए आप सभी को क्या करना पड़ेगा भाई साहब, नेट का एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा विद jrf, और तीन कैटेगरी में ऑलरेडी हमारा है, है ना। तो मतलब नेट का एग्जाम तो देना ही देना है, चाहे आप assistant professor बनने वाले हैं, चाहे आप अपनी पीएचडी में एनरोल होना चाहते हैं, दोनों चीज़ें हैं। तो अब आप देख लो आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। क्या आपने भी इस बार टारगेट बना रखा है, और यदि आपने टारगेट बनाया है वो तभी पूरा हो पाएगा जब उस टारगेट के लिए हम लोग कुछ काम कर पाएंगे। यदि नहीं करेंगे तो पॉसिबल चीज़ें नहीं हो पाएंगी। बाकी की जो क्लासेज है पेपर वन की और पेपर टू की सुबह से चलती है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, लाइव सेक्शन वाले में देख सकते हैं। बढ़िया रेगुलर क्लासेस जो है हमारी चल रही हैं। कुछ भी डाउट होता है आप पूछ सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा कुछ डाउट होता है तो बिल्कुल आप लोग पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, नहीं है ना। कमेंट सेक्शन में जो भी आपके एक्स वाई जेड डाउट है डेफिनेटली ट्राई किया जाएगा आप सभी को आंसर करने का। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बने रहिए jrfadda Hindi medium के साथ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा यदि अभी तक नहीं किया है। धन्यवाद।